मैं मंगेश यादव के घर पे आया हूं। पहले अपने कैमरामैन साथी से कहूंगा कि मंगेश यादव का घर दिखा दीजिए। यहाँ देखिए मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ है। आज आठ दिन के लगभग बीत गए मंगेश का इनकाउंटर हुए, उसके बाद भी घर पूरा भरा हुआ है। samajwadiparty के कार्यकर्ता, स्थानीय लोग, सोशल एक्टिविस्ट, पत्रकार सब प- मौके पे पहुंच रहे हैं।
नहीं, मैं खुद आया, रोक नहीं पाया अपने आप को। मैं देखना चाहता था कि वो तीन मंजिल का मकान जो बीएमडब्ल्यू कहाँ है, उसका वो विदेश वाला बाइक देखना था और जो अच्छे अच्छे महंगे मॉल के कपड़े थे वो हमने देखने आए थे यहाँ पे, जो हमें दिखाया जा रहा था लखनऊ में, जो परोसा जा रहा था।
अच्छा, अच्छा, क्या परोसा जा रहा है लखनऊ?
हमारे लखनऊ में परोसा गया कि उस वो मतलब बहुत बड़ा अपराधी था और उसके ऊपर कई मुकदमे थे, आलीशान घर होगा और बीएमडब्ल्यू होगी, जगवार होंगे दस बारह और वो ए के सैतालीस वाले उसके आसपास चलते होंगे। गाड़ी होती, साइकिल तो होती। अभी ये गरीब आदमी को तुमने उठा के मरवा दिया, क्या पा गए?
क्या जो अखिलेश ने ट्वीट किया कि जात देख के कार्रवाई उत्तर प्रदेश सरकार कर रही है, क्या इसमें सच्चाई है?
आप बताइए, क्या akhilesh yadav सिर्फ एक mangesh yadav के लिए ट्वीट करते हैं?
राजभर तो यही कह दिए।
फिरोजाबाद में जो हुआ घटना उसमें नहीं किए। कानपुर में परसों महिला की लाश मिली सरकटी, जिसमें कपड़े भी नहीं पहने हुए थे, नहीं ट्वीट किए। ओम प्रकाश कोई नेता नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज ये बता दूं कि ओम प्रकाश को भी samajwadiparty ही ने बनाया है, नहीं वो कुछ नहीं बन सकते हैं। वो अगर एक सदस्य का जो चुनाव होता नहीं प-, प्रधान के साथ में, वो नहीं जीत सकते हैं।
नमस्कार, Bharat coverage news के लिए मैं विभास यादव आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सुल्तानपुर के ठठेरी मोहल्ले में जो डकैती हुई थी, जिसमें एसटीएफ ने जौनपुर के मंगेश यादव का इनकाउंटर किया था, उसके बाद से जब samajwadiparty के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने, अ, अपने, अ, ट्विटर हैंडल पर जो है ट्वीट किया, उसके बाद से उत्तर प्रदेश की राजनीति गर्मा गई है। और मैं मंगेश यादव के घर पर आया हूं। पहले अपने कैमरामैन साथी से कहूंगा कि मंगेश यादव का घर दिखा दीजिए। यहाँ देखिए मीडिया का जमावड़ा लगा हुआ है। आज आठ दिन के लगभग बीत गए मंगेश का इनकाउंटर हुए, उसके बाद भी घर पूरा भरा हुआ है। samajwadiparty के कार्यकर्ता, स्थानीय लोग, सोशल एक्टिविस्ट, पत्रकार सब प- मौके पे पहुंच रहे हैं। मैं दिखाना चाहता हूं, ये देखिए मंगेश यादव का मैंने पिछले वीडियो में भी दिखाया था। ये जो मशीन नुमा मकान है, ये जिसको उत्तर प्रदेश पुलिस डकैत बताती है, ये वो जो मशीन नुमा मकान है, इसको जरा दिखाइएगा। इसमें टीन सेट रखा है। आज के दौर में लोग पशुओं को इस तरह पशुओं को भी व्यवस्था नहीं करते हैं। और ये मड़ई में पूरा परिवार रहता था, उसको जो है इनकाउंटर से पहले एक लाख का इनाम भी घोषित कर दिया गया।
गाड़ी होती, साइकिल तो होती।
अभी ये गरीब आदमी को तुमने उठा के मरवा दिया, क्या पा गए?
क्या जो अखिलेश ने ट्वीट किया कि जात देख के कार्रवाई उत्तर प्रदेश सरकार कर रही है, क्या इसमें सच्चाई है?
आप बताइए, क्या akhilesh yadav सिर्फ एक मंगेश यादव के लिए ट्वीट करते हैं?
राजभर तो यही कह दिए।
फिरोजाबाद में जो हुआ घटना उसमें नहीं किए? कानपुर में परसों महिला की लाश मिली सरकटी, जिसमें कपड़े भी नहीं पहने हुए थे, नहीं ट्वीट किए।
तो ओम प्रकाश राजभर ने जो कहा कि जो है ये यादवों के लिए जो है ट्वीट करते हैं, अखिलेश मुसलमानों के लिए नहीं करते हैं।
ओम प्रकाश कोई नेता नहीं है, ठीक है। दूसरी चीज ये बता दूं कि ओम प्रकाश को भी samajwadiparty ही ने बनाया है, नहीं वो कुछ नहीं बन सकते हैं। वो अगर एक सदस्य का जो चुनाव होता नहीं प-, प्रधान के साथ में, वो नहीं जीत सकते हैं। उनको samajwadiparty ने विधायक बना दिया और akhilesh yadav के डर से ही भाजपा ने उनको मंत्री बना दिया। अब मंत्री पद का मजा ले आराम से, और सामाजिक न्याय की जो लड़ाई होती है वो माननीय श्री akhilesh yadav जी लड़ रहे हैं और हम लोग उनके नेतृत्व में लड़ते रहेंगे, हम उनके सिपाही हैं। मैं यहाँ पर जो देखा, ये नहीं कि मैं आपके सिर्फ आया हूँ बयान देने के लिए। मैं जब आया पहले वहाँ पे फूल चढ़ाया, उसके बाद मैं गांव में गया, कई अम्मों से मिला, कई दादा लोगों से मिल के आया हूँ, कुछ छोटे-छोटे बच्चों से मिला। उसकी गांव में किसी से लड़ाई नहीं थी। आप बता रहे हैं कि जिस दिन इसकी सुप्रीम कोर्ट द्वारा जांच हो जाएगी, इसमें कई लोग नपेंगे। ये पुष्पेंद्र ही या-, जो यादव का हुआ था एनकाउंटर, उससे भी भयानक इसमें केस है, देवरिया कांड से भी घ-, भयानक है, समझ गए। और आप बता रहे हैं कि सिर्फ जातवाद akhilesh yadav कर रहे थे, अभी ओम प्रकाश कह रहे थे, तो ओम प्रकाश जी बता दीजिए, क्या ओम प्रकाश जो राजभरों पे होता तो हम लोग नहीं बोलते, नहीं सड़क पे उतरते, या निषाद समाज के साथ इस समय बरसात का मौसम चल रहा है, आप कहीं चले जाइए, रास्ता नहीं होंगे निषाद समाज में, राजभर समाज में, मगर नहीं बोलेगा क्योंकि उसको सीट मंत्री पद खोना पड़ेगा। तो ऐसे नेताओं का बयान प्लीज ना कराया करें, ठीक है।
तो
दूसरा रहा कि आपके चैनल के माध्यम से हम सभी लोगों से बस निवेदन करते हैं कि ये एक गरीब का बेटा है, एकदम गरीब, मैं जात की वजह से नहीं कर रहा हूं क्योंकि दारा सिंह जात पात नहीं करता। और आप लखनऊ में आइए, मैं लखनऊ में दिखा सकता हूं कि लोग इतने इतने झोला लेके आते कागज, और मैं उनका, उनका सम्मान के साथ माननीय akhilesh yadav जी सुनते हैं, उनकी कार्रवाई का पूरा करते हैं। बस ये कहना चाहता हूं मुख्यमंत्री जी, ये जो आपने एनकाउंटर किया है बहुत गलत किया, और इसका परिणाम आपको 27 में मिलेगा।
देखिए, आ, लखनऊ से आए थे दारा सिंह यादव जी हैं, ये samajwadiparty के कार्यकर्ता नेता हैं और ये सब बराबर रो-, रोजाना लोग पहुंच रहे हैं। ये स्थानीय लोग हैं। क्या नाम है आपका?
सुद्राचार्य विनोद यादव।
विनोद यादव जी, आ, इस घटना को आप कैसे देखते हैं?
आ, मैं जो समीक्षा देख कर रहा हूँ कि एक फैन का इनकाउंटर है जी, पूरा का पूरा हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखों को फारसी क्या। अगर एक अपराध में संलिप्त भी है, इनके साथ जो कानून बना उसके जो है उस तरह से व्यवहार किया जाना चाहिए था और जो है डायरेक्ट जो है गोली मारने का आदेश किसी भी कानून में नहीं है और इस तरह की भावनाएं रहे तो आने वाले लोग इस तरह से विकृतियों में लोग जो है जिएंगे।
हाँ। अच्छा आप तो बहुत दूर घर नहीं होगा, कहाँ?
ये हम पच्चीस किलोमीटर दूर सिंगरामऊ से आए हैं।
अच्छा, तो आप कई बार आ गए होंगे यहाँ?
नहीं नहीं, अभी हम जो है बिजी रहते हैं, आठ दिन बाद आए हैं।
हाँ, तो अगल बगल से क्या इनपुट मिला कि मंगेश कैसा था लड़का?
नहीं, अगल बगल से ना भी, लेकिन गलत हो रहा। बहुत सारे लोग इतना ज़्यादा मजमा भी देखने को नहीं मिला जितना अभी तक इतना लोग इतने लोग आ रहे हैं akhilesh yadav में इसमें सभी लोग जो है सबको गलत को जो गलत है उसको कहा जाना चाहिए, इससे डरना नहीं चाहिए।
हाँ,
बहुत सारी चीज़ गलत है लेकिन जो है ऐसा नहीं होना चाहिए।
चलिए देखिए, मैं बताया कि लगातार लोगों को जमावड़ा लगा है, मंगेश यादव के घर पे लगातार लोग आ रहे हैं और कुछ लोगों से हमारी बातचीत भी हुई। साफ लोगों का कहना है कि जो है मंगेश यादव के साथ जो घटना हुई है वो फेक इनकाउंटर है। इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat.